नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपको मसाला मूंगफली बना के दिखाने वाली हूँ, जो बाज़ार में मिलती है, जो बहुत ही महंगी होती है। तो आप इसे आसानी से घर में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मगर उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरे हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मसाला मूंगफली बनाने के लिए मैंने यहाँ 250 gram मूंगफली ली है, जो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगी। फिर हमें इसमें 2 cup besan का आटा डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच chaat masala पाउडर डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच लाल फूड कलर डालना है, जो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। फिर उसके बाद हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करना है। तो अभी हमें इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बनाना है। तो आपको पानी इसमें देख के डालना है, तो हमें ये पेस्ट बहुत ही पतला नहीं बनाना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करना है। तो मैंने इसमें लगभग 2 गिलास पानी डाल दिया है। तो अभी हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करके इन्हें हमें 15 मिनट तक ऐसे ही रहने देना है। तो अभी 15 मिनट हो चुके हैं। तो अभी हम इन मूंगफलियों को तेल में फ्राई करने वाले हैं। तो मैंने मूंगफलियों को फ्राई करने के लिए गैस पे तेल रख दिया है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें इस मूंगफली का पेस्ट डालना है। तो मैंने अभी तेल में मूंगफली का पेस्ट डाल दिया है। फिर हमें इसे चम्मच से इसे हिलाना है, नहीं तो ये सारे चिपकेंगे। तो हमें इसे ऐसे चम्मच से हिला के इन्हें अलग करना है और इन्हें हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो हमें गैस को एकदम बारीक रखना है, तभी ये क्रिस्पी बनेंगे।
तो ये देखिए अभी ये क्रिस्पी बन चुके हैं और अभी ये मसाला मूंगफली बनके तैयार हो चुके हैं। तो आप ऐसे ही आसानी से घर में बाज़ार जैसी मसाला मूंगफली बना सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही, तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में। तो thanks friends watching my video.